First section general awareness का है, जिसमें कि टोटल 20 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर एक क्वेश्चन एक मार्क का होता है। Question 1, which of the following is a digestive juice secreted by our body? Blood हम सभी जानते हैं कि खून को कहा जाता है और वो कोई डाइजेस्टिव जूस तो है नहीं। और डाइजेशन का प्रोसेस कहाँ से शुरू होता है? माउथ से। और माउथ में कौन सा ऐसा जूस है जो सिक्रीट होता है? वो है saliva. So the digestive juice secreted by our body is option C, saliva. Question 2, a type of food preservation method that involves sealing food in an airtight container which is then sterilized is called dash. यहाँ पे हमसे ऐसा फूड प्रिजर्वेशन मेथड पूछा गया है जिसमें कि फूड जो है एक एयरटाइट कंटेनर में सील किया जाता है और उसके बाद स्टरलाइज भी किया जाता है। तो यहाँ पे सिर्फ दो ही फूड मेथड दिए गए हैं, वो है फ्रीजिंग और कैनिंग। तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, कैनिंग। इस तरीके के डब्बों में अक्सर आपने देखा होगा मार्केट में कॉर्न्स मिलते हैं, फिर वेजिटेबल्स मिलते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें इस तरीके के कैन में मिलती हैं जो कि स्टरलाइज करके केमिकल्स डाल करके मार्केट में बेची जाती है, जिसे लॉन्ग टाइम वो स्टोर किया जा सकता है। ऑप्शन ए की बात करें डिहाइड्रेशन, तो डिहाइड्रेशन का मतलब होता है जब बॉडी में से वाटर लॉस ज़्यादा हो जाता है तो उसे कहते हैं हम डिहाइड्रेशन। ऑप्शन बी में दिया गया है फ्रीजिंग, जो कि एक फूड प्रिजर्वेशन मेथड है जिसमें कि जो फूड स्टोर करना होता है उसको उसके फ्रीजिंग पॉइंट के टेम्परेचर के नीचे तक एक्सपोज किया जाता है। तो उससे क्या होता है, उसका स्टेट ऑफ मैटर जो है वो चेंज हो जाता है और properties of the food are altered and it turns into ice और वो सॉलिडिफाई हो जाती है और जो मॉइस्चर होता है फूड का वो भी सॉलिडिफाई हो जाता है और उस तरीके से फूड जो है फ्रीज किया जाता है। ऑप्शन डी फर्मेंटेशन का मतलब होता है एक ऐसा केमिकल चेंज जो कि खाने पीने की चीज़ों में होता है ड्यू टू बैक्टीरिया, ईस्ट या मोल्ड्स। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल हो जाता है फर्मेंटेशन का हो गया ब्रेड, वाइन, बियर, चीज़ और बहुत सारी ऐसे खाने की चीज़ें हैं। Question 3, which of the following instruments is used to record our heart's electrical activity? चारों ऑप्शन में से हमें वो डिवाइस का नाम बताना है जो कि हमारी हार्ट का रेट का रिकॉर्ड कर पाता हो। तो ऑप्शन ए में दिया गया है फिग मैनोमीटर, जो कि यूज़ किया जाता है बीपी मेजर करने के लिए यानी ब्लड प्रेशर मेजर करने के लिए। ऑप्शन बी में दिया गया है नेबुलाइजर, जो कि एक इलेक्ट्रिकली पावर्ड मशीन होती है जिससे कि जो लिक्विड मेडिकेशन होती है वो एक मिस्ट फॉर्म में आ जाती है और उसको नोज़ पर पेशेंट के लगाया जाता है जिससे कि वो आसानी से सांस ले सकते हैं। हमने बहुत बार देखा होगा जो बहुत छोटे बच्चे हैं जब उनको सर्दी, खांसी या कॉफिंग बहुत ज़्यादा जम जाता है तो उनको नेबुलाइज़र लगाया जाता है जिससे कि उनका ये जो सांस की नली है वो क्लियर हो जाए और वो आसानी से सांस ले सके, क्योंकि उनका बहुत ज़्यादा कफ जम जाता है। ऑप्शन सी में दिया गया है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो कार्डियो जब वर्ड आता है तो वो हार्ट से रिलेटेड होता है, तो इस चीज़ को भी आप याद रख सकते हैं और ये हमारा करेक्ट ऑप्शन भी होगा। तो इलेक्ट्रोग्राफ हो गया या ईसीजी शॉर्ट फॉर्म होता है तो वो ही यूज़ किया जाता है जिससे हार्ट की एक्टिविटी रिकॉर्ड की जाती है। ऑप्शन डी में दिया गया है थर्मोमीटर, जो कि बहुत कॉमन इंस्ट्रूमेंट है जो कि हर के घर में यूज़ किया जाता है हमारा बॉडी टेम्परेचर मापने के लिए। Hence here the correct option is C. Question 4, the stick insect looks like a stick. This is an example of dash. Option A में दिया गया है माइग्रेशन। इसका मतलब होता है कि एक ग्रुप ऑफ स्पीशीज अपना खुद का एनवायरनमेंट छोड़ के किसी और एनवायरनमेंट, किसी और कंट्री में जाता है। माइग्रेशन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है साइबेरियन क्रेन्स, जो कि रशिया का फ्रीजिंग कोल्ड छोड़ करके इंडिया में आते हैं, क्योंकि इंडिया का एनवायरनमेंट उसको वहाँ से बेहतर लगता है और यहाँ पे विंटर कम होता है। So they migrate to India और टू चाइना। ऑप्शन बी में दिया गया है मिमिक्री। सो मिमिक्री का मतलब ये होता है कि जब वो अपने आप को पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म उस तरीके से ढाल लेता है अपने फिजिकल अपीयरेंस को to blend with the surroundings, ताकि उसके दुश्मन उसको पहचान ना सके। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है स्टिक इंसेक्ट्स या मॉथ्स। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option B mimicry. Option C hibernation का मतलब है a deep sleep that helps the organism to save energy and survive the winter without eating much. सबसे अच्छा एग्जाम्पल हाइबरनेशन का है bats, hedgehogs, bears. Option D aestivation का मतलब होता है कि slowing of activity during the summer season. Aestivation के एग्जाम्पल हैं earthworms, frogs, bees, snails, tortoise, crocodiles. Question 5, what kind of plant is pondweed? Option A है aquatic plants. So aquatic plants are those plants which live in or on the water. Aquatic plants के एग्जाम्पल हैं water lily, lotus and pondweed. Option B में दिया गया है mangrove plants. So mangrove plant या बुशेस कह लें, इस तरीके के प्लांट होते हैं जो कि थिक क्लस्टर्स में उगते हैं शी शोर के किनारे, रिवर बैंक के किनारे, और इनकी जो रूट्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा थिक होती हैं और एक दूसरे में टैंगल्ड होती हैं। जो प्लांट्स माउंटेन्स पर उगते हैं उन्हें माउंटेनियस प्लांट्स कहा जाता है, जैसे कि oak, deodar, pine, maple, spruce. Option D desert plant वो हो गया जो कि डेजर्ट में उगते हैं, फॉर एग्जाम्पल कैक्टस। और कैक्टस जो है उसका स्टेम बहुत फ्लैशी होता है और उसके स्टेम में ही वाटर स्टोर किया जाता है। Here the correct option is A, aquatic plant. Question 6, the flag shown in the given picture belongs to.
तो ये जो इमेज दी गई है जिसमें आपको दिख रहा होगा दोनों साइड रेड है, बीच में व्हाइट कलर है बैकग्राउंड में और ऊपर एक मेपल लीफ बनी हुई है। सो ये जो इमेज है ये फ्लैग है कनाडा का। तो कनाडा का फ्लैग को रिमेंबर करने के लिए आपको ये मेपल लीफ को याद रखना पड़ेगा। Hence correct option is B, Canada. Question 7. The given picture shows the famous Buddhist temple of Borobudur. In which country is it located? Question image में जो टेम्पल दिखाया जा रहा है वो एक नाइन्थ सेंचुरी का महायाना बुद्धिस्ट टेम्पल है जो कि Magelang Regency town of Muntilan in Central Java Indonesia में लोकेटेड है। Hence correct option is A, Indonesia. Question 8. The person shown in the picture was a social rights activist, politician and the first black president of South Africa. Identify him. Option A है Barack Obama. So Barack Hussein Obama is American politician who served as the 44th President of the United States from 2009 to 2017. Option C में दिया गया है John Fitzgerald Kennedy. He was the American politician who served as the 35th President of the United States. Option D में है Kofi Annan. He was a Ghanaian diplomat who served as the 7th Secretary General of the United Nations from 1997 to 2006. Question image में जो हमें पिक्चर दिखाई गई है वो है Nelson Mandela, option B, and he served as the first black president of South Africa between the period 1994 and 1999. So correct option is B, Nelson Mandela. Question 9. Hari Prasad Chaurasia is a very popular and eminent artist. Which of the following musical instruments is he associated with? First image है वीणा, सेकंड इमेज है तबला, थर्ड इमेज है flute and, uh, fourth image option D वाली जो है वो है santoor. Hari Prasad Chaurasia is an Indian musician, director and classical flautist who plays bansuri. Correct option is C. Question 10. Which of the following instruments is used to view objects above the water surface in submarines? पहला ऑप्शन है एंडोस्कोप, जो कि एक इंस्पेक्शन इंस्ट्रूमेंट है जो कि ह्यूमन बॉडी के अंदर तक भेजा जाता है जिससे कि, अ, ह्यूमन बॉडी की डिसीजेस पता की जाए ईदर बाय माउथ और बाय एनस। ऑप्शन सी है इलेक्ट्रोस्कोप। सो इलेक्ट्रो वर्ड से ही आप याद कर रख सकते हैं electricity. So this is an instrument for detecting and measuring electricity. Option D में दिया गया है radar. So radar is an instrument that can detect surrounding objects using radio waves. Example के लिए हम ले सकते हैं, अ, ओशन वर्ल्ड, मैरीटाइम वर्ल्ड, जिसमें कि ऑब्जेक्ट्स हो गई, शिप्स हो गई, बर्ड्स हो गई, तो वो रडार के जरिए डिटेक्ट कर ली जाती हैं। ऑप्शन बी है periscope. So it's an optical instrument that is used to view objects above the water surface in submarines. Hence correct option is B, periscope.
Question 11. Which of the following gases is used to prepare the fizz of soft drinks? वो जो फीज है जो बबल अप करता है जब आप सोडा या कोल्ड ड्रिंक की बॉटल खोलते हैं, सो वो बनाया जाता है CO2 gas से, carbon dioxide gas. Option D. Question 12. Which of the following options helps you to browse the internet? Option A है गूगल क्रोम, ऑप्शन बी है माइक्रोसॉफ्ट एज, ऑप्शन सी है मोजिला फायरफॉक्स। ये तीनों ही इंटरनेट ब्राउज करने के काम आते हैं। So correct option is option D, all of these. Question 13. Which of the following is not an example of precipitation? First of all, आप ये जान लो कि प्रेसिपिटेशन क्या है। प्रेसिपिटेशन कोई भी लिक्विड या फ्रोजन वाटर है जो कि फॉर्म हो जाता है एटमॉस्फेयर में और वो वापस अर्थ पे आता है मैनी फॉर्म्स में, जैसे कि रेन हो गया, स्लीट हो गया या स्नो हो गया। यहाँ पे जो प्रेसिपिटेशन का एग्जाम्पल नहीं है वो है ऑप्शन बी क्लाउड्स। बाकी के ऑप्शंस ए, सी और डी प्रेसिपिटेशन के एग्जाम्पल्स हैं। Question 14. Sewage water can be treated with the help of Sewage water can be treated with the help of option B, microorganisms. Question 15. Which of the following is causing damage to the famous monument Taj Mahal situated in Agra? Agra Taj Mahal के आसपास न्यूमरस इंडस्ट्रीज हैं जो कि गैशियस पॉल्यूटेंट्स रिलीज करती हैं एयर में, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, जो कि एसिड रेन कॉज करते हैं। और एसिड रेन जो है रिएक्ट्स विथ मार्बल, जिससे कि ताजमहल बना हुआ है, क्योंकि मार्बल क्या है एक्चुअली में कैल्शियम कार्बोनेट, और उसी तरीके से प्रोग्रेसिवली ताजमहल को कोरोड कर रहा है। So correct option is B, acid rain. Question 16. The idiom give someone the cold shoulder means? It means to intentionally ignore someone. जानबूझ के किसी को इग्नोर करना। Question 17. Who is the author of Oliver Twist? Author of Oliver Twist is option A, Charles Dickens. Question 18. Dash is the traditional embroidery of Punjab. It's option C, Phulkari. Question 19. Ravi Kumar Dahiya received the Major Dhyan Chand Khel Ratna Award in 2021. With which sports is he associated? 2021 में रवि कुमार दहिया ने सिल्वर जीता था टोक्यो ओलंपिक्स में and he became the second Indian wrestler to achieve this achievement. And उसी साल रवि कुमार दहिया ने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी जीता था and he was associated with option C, wrestling. Question 20. The codes for some letters are given below. Find the code of Earth.
तो यहाँ पे लेटर्स दिए हैं, कोड दिए हैं, तो ई का कोड है 5, ए का है 3, देन आर का है 2, टी का है 4 एंड एच का है hashtag. Option C is the correct answer. IGKO exam में सेकंड सेक्शन करंट अफेयर्स का है, जिसमें कि टोटल 5 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर एक क्वेश्चन एक मार्क का होता है। Question 21. Who among the following has become the first woman cricketer to appear at 6 Cricket World Cups? Correct option is A. Mithali Raj. Question 22. Which of the following films won the Best Picture Award at 94th Academy Awards held in March 2022? Correct option is A. Coda. C O D A. Question 23. Who is the current Lieutenant Governor of Delhi? Option A. Arvind Kejriwal is the Chief Minister of Delhi. Option C. Amit Shah is Minister of Home Affairs of India. And option B. Vinay Kumar Saxena is Lieutenant Governor of Delhi. Hence, correct option is B. Question 24. What was the theme of the World Health Day 2022? Correct option is A. Our Planet, Our Health. Question 25. Latest Indian rupees 10 denomination banknote has the motif of dash on the reverse. Correct option is B. Sun Temple, Konark. IGKO exam में थर्ड सेक्शन लाइफ स्किल्स का होता है, जिसमें कि टोटल 5 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर एक क्वेश्चन एक मार्क का होता है। Question 26. What should you do if some dirt gets into your eyes? अगर आपकी आंखों में कोई डर्ट चली जाती है तो आपको क्या करना चाहिए? Correct option is A. Wash your hands and flush your eyes with water. आपको अपने हाथ पहले अच्छे से धोने चाहिए, उसके बाद अपने आंखों को वाटर से फ्लश करना चाहिए, जिससे कि आपकी डर्ट निकल जाएगी। Question 27. Which of the following is an example of bad sportsmanship? Example of bad sportsmanship is option A, committing a foul on purpose. Question 28. You are playing an indoor game with your friends and notice that one of them starts saying mean things to your best friend. What should you do? Correct option is C. Try to make him, her understand not to do so. Question 29. If you get bitten by a stray dog, what should you do? तो अगर डॉग आपको बाइट कर लेता है स्ट्रे डॉग, तो हमें खुद कोई एक्शन नहीं लेना चाहिए, बट फर्स्ट ऑफ ऑल हमें डॉक्टर के पास इमीडिएटली जाना चाहिए। Option B, go to a doctor immediately. Question 30. You have lost your cousin's book. What should you do?
Correct option is A, you should admit your mistake and say sorry. Last section achiever section है, जिसमें कि टोटल पाँच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है। Question 31, select the correct matches of country and its currency. तो यहाँ पे एक तरफ कंट्री का नाम दिया गया है और दूसरी तरफ करेंसी का नाम दिया गया है। तो हमें ये बताना है कि कौन सी कंट्री और करेंसी मैच करेक्ट है। सो नंबर वन इज अर्जेंटीना और उसकी करेंसी दी गई है पेसो। सो ये जो मैच है वो करेक्ट है। नंबर टू दिया गया है ईरान की करेंसी रुपया। सो ये जो मैच है वो इनकरेक्ट है क्योंकि ईरान की जो करेंसी है वो है रियाल। थर्ड नंबर में दिया गया है केनिया, जिसकी करेंसी दी गई है शिलिंग। तो ये वाला जो मैच है वो करेक्ट है। फोर्थ नंबर में दिया गया है स्पेन, जिसकी करेंसी दी गई है डॉलर। सो ये वाला जो मैच है वो इनकरेक्ट है क्योंकि स्पेन की जो करेंसी है वो है यूरो। सो यहाँ पे सिर्फ दो ही मैच करेक्ट है, वो है number one and number three. Hence correct option is A. Question 32, match the columns and select the correct option. यहाँ कॉलम वन में दिया गया है पेंटिंग एंड कॉलम टू में दिया गया है पेंटर। तो हमें पहले कॉलम्स को उसके सही पेंटिंग एंड पेंटर के साथ मैच करना होगा। सो पेंटिंग कॉलम के अंदर पी वाला है girl with a pearl earring, तो इसका हो जाएगा पेंटर में जॉनस वेरमीर। ध्यान दिया गया है पेंटिंग द स्टेरी नाइट, तो इसका हो जाएगा Vincent van Gogh. After that है ग्वेर्निका, जिसका हो जाएगा Pablo Picasso. And last one is the last supper, जो कि है Leonardo da Vinci. Correct option is D. Question 33, select the correct options. यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, सो हमें बताना है कि इनमें से कौन-कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। Statement first, the Olympic flag was first flown in 1920 games. 1920 में जब एंटवर्प में गेम्स हेल्ड हुआ था, ओलंपिक फ्लैग पहली बार वहां लहराया गया था ओलंपिक स्टेडियम में। So this statement is correct. Second statement, the first winter Olympics were held in 1924. तो 1924 में विंटर ओलंपिक गेम्स पहली बार हेल्ड किया गया था और ये हुआ था फ्रांस में। So this statement is also correct. Statement third, the United States has hosted the Summer Olympics 4 times. USA में समर ओलंपिक गेम्स 4 बार हुए हैं। ये हुए हैं सेंट लुइस में 1904 में, लॉस एंजलिस में 1932 में और 1984 में, and most recently in Atlanta in 1996. So ये this statement is also correct. So statement 1, 2 and 3, all the three statements are correct, hence correct option is D. Question 34. Which of the following devices converts images from documents into digital form?
ऑप्शन ए में जो इमेज दी गई है वो है प्रिंटर की। So a printer is a hardware device that is used to get a hard copy of a document और अ फाइल, या कोई भी आपको पिक्चर अगर प्रिंट करनी है तो उसकी भी हार्ड कॉपी आपको इसके द्वारा मिल सकती है। ऑप्शन सी में दिया गया है स्पीकर, जो कि एक आउटपुट डिवाइस है जिससे कि आप साउंड सुन सकते हैं किसी भी मूवीज़ का, गेम्स का, या कोई भी ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग्स भी सुन सकते हैं। ऑप्शन डी में जो इमेज दी गई है वो है जॉयस्टिक की, जो कि एक पॉइंटिंग और कंट्रोलिंग डिवाइस है जिससे कि आप मॉनिटर पर या स्क्रीन पर दिए गए ऑब्जेक्ट्स को कंट्रोल कर सकते हैं और इसका सबसे ज़्यादा यूज़ जो है किया जाता है वीडियो गेम्स में। एंड हमारा जो ऑप्शन है that is a device that converts images from documents into digital form is option B, scanner. Question 35. The given bar graph shows the number of masks sold by a shopkeeper during 5 months. Study the graph carefully and answer the following questions. So यहाँ पर ये बार ग्राफ आपको दिख रहा होगा जिसमें नंबर ऑफ मास्क सोल्ड का डेटा दिया गया है और कौन से महीने में कितना मास्क सोल्ड किया गया है वो भी डेटा यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है। एंड इस इमेज और इस, अ, बार ग्राफ के आधार पर दो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो पहले हम फर्स्ट वन सॉल्व कर लेते हैं। So question 1 is how many more mask were sold in the month of March than in January. तो इस बार ग्राफ में देख के हम बता सकते हैं कि जनवरी में 2000 मास्क सेल किए गए थे और मार्च में 4000 मास्क सेल किए गए थे। अब मार्च का जो मास्क है 4000 है एंड जनवरी का 2000 है। So 4000 subtract 2000, we get 2000 mask. So 2000 more mask were sold in the month of March than in the month of January. तो यहाँ पे हमें फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मिल गया जो कि है 2000। अब हम यहाँ ऑप्शन में देख लेते हैं कि 2000 कहाँ पर है। सो ये है ऑप्शन ए और ऑप्शन डी। तो यहीं पर हम ऑप्शन बी और सी को स्ट्राइक आउट कर लेंगे। अब क्वेश्चन 2 है how many total mask were sold during the months of February, April and May together. तो यहाँ पे हमारे पास डेटा है फरवरी में 2500 मास्क सोल्ड किए गए हैं, अप्रैल में 3000 एंड मई में 5000। सिंपली हम इन तीनों डेटास को ऐड कर देंगे तो हमें हमारा आंसर मिल जाएगा जो कि है 10,500 एंड ये आंसर हमें दिख रहा है ऑप्शन डी में। So correct option is D.